प्रभु में मेरे प्रिय मित्रों, परमेश्वर की जीवित और पवित्र उपस्थिति में आपका स्वागत है। बाइबल बताती है यिर्मयाह सात अध्याय के तीन पद में, सेनाओं का यहोवा जो इज़राइल का परमेश्वर है यह कहता है कि अपनी अपनी चाल और काम सुधारो, तब मैं तुमको इस स्थान में बसे रहने दूंगा। हाँ प्रियो, परमेश्वर की दृष्टि सिर्फ हमारे बाहरी जीवन पे नहीं रहती, मगर परमेश्वर की दृष्टि सबसे अधिक हमारे मन पर रहती है। इसलिए परमेश्वर चाहते हैं कि हम अपने संपूर्ण चाल चलन में परमेश्वर के वचन के मुताबिक जीवन जिए, और तभी हम ये जानेंगे कि परमेश्वर की धार्मिकता हमारे अंदर वास करती है। जब परमेश्वर की धार्मिकता हमारे अंदर होती है, हमारे चाल चलन में परमेश्वर दिखने लगता है। बाइबल में ऐसा लिखा है, पहला पतरस पहला अध्याय पंद्रह पद में, पर जैसा तुम्हारा बुलाने वाला पवित्र है, वैसे तुम भी अपने सारे चाल चलन में पवित्र बनो। ये जरूरी है प्रियो, क्योंकि इस प्रकार से हम परमेश्वर की नज़दीकी में बढ़ते हैं और परमेश्वर की कृपा और उसकी दया और सुरक्षा को न सिर्फ हम अपने जीवन के क्षेत्रों में, मगर अनंत जीवन जाने के लिए भी हम बहुतायत से उसको प्राप्त करते हैं। बाइबल ऐसा बताती है यूहन्ना बारह छब्बीस में, यीशु ने कहा, यदि कोई मेरी सेवा करे तो मेरे पीछे हो ले, और जहां मैं हूं वहां मेरा सेवक भी होगा। और आगे ऐसा प्रभु यीशु ने कहा, यदि कोई मेरी सेवा करे तो पिता उसका आदर करेगा। संपूर्ण चाल चलन में बदलना परमेश्वर हमसे चाहते हैं। हम पाप से नफरत करें, वचन के मुताबिक चलें, क्योंकि सब बातों का अंत तुरंत होने वाला है। और प्रभु की इच्छा है कि हम इस पृथ्वी में भी बहुतायत से आशीष पाएं, सुरक्षा सहित, और उसके बाद अनंत जीवन को प्राप्त करें। यदि चाल चलन सही हो तो ये आशीष हमें प्रभु स्वयं देंगे। प्रभु इन वचनों के द्वारा आपका मार्गदर्शन करे। God bless you.